VK MISHRA PRESENT। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको kamada ekadashi ke Shubh muhurt और पूजन के बारे में बताने जा रहा हूं, तो आइए जानते हैं। कामदा एकादशी चैत्र माह के शुक्ल पक्ष में आने वाली एकादशी को कामदा एकादशी कहा जाता है, जिसमें भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है। इस व्रत के प्रभाव से मनुष्य के सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। जैसे अग्नि लकड़ी को जलाकर नष्ट करके उसे राख बना देती है, वैसे ही कामदा एकादशी के पुण्य के प्रभाव से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। इस व्रत और उपवास से मनुष्य निकृष्ट योनि से मुक्त हो जाता है और अंत में उन्हें स्वर्ग की प्राप्ति होती है। आइए kamada ekadashi ke Shubh muhurt के बारे में जानते हैं। एकादशी तिथि प्रारंभ समय 4 अप्रैल 2020, दिन शनिवार, प्रातःकाल बारह बजकर उनसठ मिनट और एकादशी तिथि की समाप्ति होगी 4 अप्रैल 2020 शनिवार रात्रि दस बजकर इकतीस मिनट और एकादशी तिथि का पारण समय होगा 5 अप्रैल 2020 दिन रविवार सुबह छह बजकर सात मिनट से सुबह आठ बजकर अड़तीस मिनट। kamada एकादशी व्रत करने वाले को दसवीं की रात्रि में भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए, स्मरण करते हुए सोना चाहिए। फिर एकादशी को सुबह उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान कर शुद्ध वस्त्र धारण करना चाहिए। फिर जल लेकर संकल्प करना चाहिए कि हे भगवान, हे भगवान विष्णु, आज मैं कामदा एकादशी का व्रत करने जा रहा हूँ। यह व्रत सफल होने का आशीर्वाद प्रदान करे। फिर भगवान विष्णु का विधि और विधान के साथ पूजन करना चाहिए। भगवान को जल, दूध, पंचामृत से अभिषेक करना चाहिए। फिर वस्त्र चढ़ाएं, चंदन, फूल, माला, तिल, तुलसी दल चढ़ाए। फिर धूप, दीप, नैवेद्य चढ़ाए। उसके बाद कथा आरती करे। साथ ही माता लक्ष्मी का पूजन करे। दिन भर उपवास रहे या एक बार फलाहार ले।
रात्रि में जागरण करें। अगले दिन सुबह स्नान करके भगवान का पूजन आरती कर व्रत का समय के अनुसार पारण करें। एकादशी व्रत में एक विशेष बात का ध्यान रखें, इसमें चावल नहीं खाना चाहिए। चावल को वर्जित माना जाता है। इस व्रत के प्रभाव से मनुष्य के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। यह जानकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं, लाइक करें, शेयर करें। सुखी रहे और स्वस्थ रहे। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।